हेलो जवानों, कैसे हो? पहले वीडियो जो बनाई थी उसमें हमने बात की थी कि मैंने जो तीन बार airforce gd क्वालिफाई किया वो कैसे किया। आज उसी का पार्ट टू कंटिन्यू रखते हैं। तो I hope आपको वो वीडियो बहुत अच्छी लगी और बहुत से बच्चों को सच में वीडियो बहुत अच्छी लगी। बहुत से कमेंट आए, उन कमेंट की भी मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। जो कमेंट में सभी स्टूडेंट्स के जो डाउट हैं उनकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। मैं फ़िलहाल फिजिक्स एजुकेटर हूं डिफेंस बैच के लिए, airforce, नेवी, एनडीए। तीन साल मेरा पढ़ाने का एक्सपीरियंस है और group discussion के साथ साथ मैंने कुल छः बार डिफेंस एग्जाम क्वालिफाई किए हैं, इंक्लूडिंग एनडीए, नेवी, airforce. तो देखो, सबसे पहले बात करते हैं कि आप gd क्वालिफाई करते हैं तो आपको एक चीज बहुत ध्यान रखनी है कि आप तैयारी कैसे कर रहे हैं, आप प्रिपरेशन कैसे कर रहे हैं। देखो, बहुत से बच्चों से मैंने बात की, शाम को जैसे ही मैं फ्री होता हूं मैं सभी स्टूडेंट से बात करता हूं। दिन में कम से कम मैं बीस स्टूडेंट से बात करता हूं। तो सभी में कॉमन दिक्कत मुझे पाई गई। वो कॉमन दिक्कत क्या थी कि हर बच्चा टॉपिक पढ़ता है। ये बिल्कुल गलत तरीके से आप तैयारी कर रहे हो। अब कहोगे सर क्या पागलपन भरी बातें कर रहे हो, टॉपिक तो पढ़ने पड़ेंगे। नहीं, टॉपिक कभी मत पढ़ो। आपको पता है कि कौन सा टॉपिक आएगा? नहीं पता है ना। फिर तो ये अंधेरे में तीर चलाने जैसी बात हो गई कि लग जाए तो ठीक, नहीं लगे तो भी ठीक। आपको एक सिंगल क्या करना है, देखो फॉर एग्जांपल मेरे पास ये एक द हिंदू की मैगजीन है और इस द हिंदू में आपको दिख रहा होगा एक बुक है द लॉस ऑफ हिंदुस्तान। क्या? The loss of Hindustan. इसके जो लेखक हैं वो है मनन अहमद आसिफ। अब मैं क्या करूंगा, पांच मिनट, airforce मुझे पांच मिनट देती है किसी भी पेपर को पढ़ने के लिए, वो आपको एक पेज देगी। मैं पढ़ रहा हूं हिंदुस्तान, हिंदुस्तान भारत और India, the title we choose to ascribe to this land and how that shape it is the subject of Manan Ahmad examination in the loss of Hindustan. मतलब मैंने ये पांच मिनट ये पेपर पढ़ा। अब मैंने इस पेपर को साइड में रख दिया और मैंने इस पेपर में जो भी पढ़ा मैं अपनी मोबाइल की ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑन करके फिर मैं जो भी इसमें पढ़ा है ना उसको मैं बोलूंगा। मतलब उसके जो कंटेंट को उठाओ। मैं ये नहीं कह रहा कि लाइन रटो वो लाइन बोलो, नहीं। आपने पांच मिनट के अंदर जो भी इससे सीखा वो मन में बोलो और इंग्लिश में बोलो। अगर जोर से बोल रहे हो तो अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करो। यानी टॉपिक को मत पढ़ो। दिन में कम से कम बीस टॉपिक यानी बीस पेपर ऐसे उठा लो, किसी चैप्टर, किसी बुक का कोई चैप्टर उठा लो, चाहे साइंस की बुक हो, नो मैटर। आप उसका एक पेज पढ़िए, साइड में रख दीजिए पांच मिनट के बाद उस पेज से आपने क्या सीखा फटाफट इंग्लिश में बोलिए। फटाफट मतलब ये नहीं कह रहा कि फराटेदार इंग्लिश बोलिए, नहीं, सोच समझ करके कहने का मतलब है आप प्रैक्टिस कीजिए बोलने की कि जस्ट मैंने पांच मिनट ये पेपर पढ़ा है, इससे मैंने क्या सीखा।
आई होप समझ में आया होगा। बस मेरा कहने का मतलब ये है कि topic मत पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। एक पेपर उठाइए, उसमें से पढ़िए, उस पेपर में जो दे रखा था उसे बोलने की। topic का तो हमें नहीं पता कि क्या आएगा। एम आई राइट? अगर मैं सही हूं तो आप कमेंट में बताइए। और जो दूसरी, ये जो वीडियो, इससे पहले जो वीडियो आई थी उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। काफ़ी बच्चों ने उसे पसंद किया, उस वीडियो को, हज़ार प्लस बच्चे उसे देख सक देख चुके हैं। अब दूसरा पॉइंट मैं बात करता हूं कि gd के समय बाहर होते हो आप, कि ऑफिसर gd में आपको बाहर क्यों करता है, उसे ऐसी क्या चीज दिखती है कि उसने आपको gd से बाहर कर दिया। देखो 99% मैं कह सकता हूं कि ऑफिसर इसलिए gd से बाहर नहीं करता कि आपको इंग्लिश बोलनी नहीं आती, नहीं, इंग्लिश मैटर करती है, लेकिन केवल एक परसेंट मैटर करती है। तो आपको सर फिर ऑफिसर बाहर क्यों निकालता है? मैं बताता हूं ऑफिसर gd में आपको बाहर क्यों निकालता है, समझना। आप पंद्रह स्टूडेंट बैठे हुए हो, मेरा नंबर है पंद्रहवा, यानी लास्ट। पहला स्टूडेंट बोल रहा है कि sir my name is this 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 and today our topic is this this this, और मैं क्या कर रहा हूं, नाक खुजला रहा हूं, है ना, कभी ऐसे कर रहा हूं, है ना, कभी ऐसे टांगे हिला रहा हूं, है ना, कभी ऐसे हाथ की अंगुलियां हिला रहा हूं। कहने का मतलब वो बोल रहा है और मैं क्या सोच रहा हूं, यार जब अपना नंबर आएगा जब अपन देख लेंगे। लेकिन नहीं, जब वो बोल रहा ना तो हमें भी करना है। जब वो बता रहा है कि sir my name is this, हमें भी बता रहा हुआ, अपना इंट्रोडक्शन अपन सभी को दे रहा है, ऑफिसर को भी और स्टूडेंट्स को भी। तो हमें साथ साथ क्या करना है, उसकी बात सुननी है। जी आपका नाम ये है, अच्छा आपने topic के बारे में जो भी वो बता रहा है हाँ में हाँ मिलाई है, बिल्कुल बिल्कुल जी। कहने का मतलब है जो भी आपसे पहले जो चौदह स्टूडेंट है, आपका पंद्रहवां नंबर है, जो भी चौदह स्टूडेंट हैं उनकी सारों की बात सुनिए, उसमें इंटरेस्ट लीजिए। ऐसा कभी मत सोचिए यार मेरा नंबर आएगा तो बोल देंगे, इतने अपने नाक खुजाते रहो क्या फिर अपने बाल संवारते रहो, ऑफिसर बाहर ही करेगा। group discussion का मतलब ये होता है आपस में बैठ करके प्यार से किसी बात पर डिस्कस करना। ऐसा नहीं कि अपना नंबर आए तो बोलना, नहीं। अब दूसरों की आप बात सुनेंगे नहीं, हाँ में हाँ मिलाएंगे नहीं, दूसरा कहेगा अपने गर्दन को ऐसे हिलाएंगे नहीं। जब आप बोल रहे हो, जब आपका नंबर आता है, जब आप बोल रहे हो, जब दूसरों से आंखें मिलाएंगे नहीं। अब सबसे बड़ा डाउट आता है सर आंख किससे मिलानी है, ऑफिसर से स्टूडेंट से? अरे आप डिस्कस किससे कर रहे हो, स्टूडेंट से या ऑफिसर से?
आप स्टूडेंट से डिस्कस कर रहे हो तो ऑफिसर से आंख क्यों मिलाओगे? हाँ, लेकिन जब इंट्रोडक्शन आप दे रहे हो तो इंट्रोडक्शन किसको दे रहे हो? सभी को दे रहे हो। ऑफिसर को भी आप अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हो, sir my name is this, है ना, and friends my name is. कहने मतलब है जब आप जो अपनी आंखें हैं कम से कम 30 डिग्री पर आप अपनी आंखें घुमाएं। 30 डिग्री मतलब ऑफिसर और स्टूडेंट के सामने कम से कम 30 डिग्री का कोण बना रहता है, है ना। तो अब 30 डिग्री देखो वो नापा तो नहीं जाता, मेरा कहने का मतलब है इंट्रोडक्शन देते टाइम जो ऑफिसर जो हैं और स्टूडेंट जो हैं दोनों के बीच कॉम्बिनेशन रखिए, लेकिन डिस्कशन के टाइम आप डिस्कस करते समय अपने हाथ को भी आप यूज में लीजिए, ठीक है। बच्चों का कॉल आया तो कहा सर ऐसा हमने सुना है कि जैसे आप हाथ हिलाओगे हमें बाहर निकाल देंगे। नहीं सर, आप उसे अपनी बातें समझा रहे हो और बातें समझाने के लिए अपने हाथ को यूज में ले सकते हैं, लेकिन ऐसे नहीं है दूसरा बोल रहा है अपने अपने हाथ कैसे बंगड़े टाइप में हिला रहे हैं, <laughs> नहीं, वो फिर अच्छा नहीं रहेगा। तो कहने का मतलब है हर एक पॉइंट पर अपनी बॉडी लैंग्वेज की सेंस बनाओ। दूसरा बोल रहा है तो अपनी गर्दन को हिलाइए, उसकी हाँ में हाँ भरिए। अगर आप उसको पसंद नहीं आई तो आप उसे रोक करके अपनी बात रखिए, ठीक है। आप इंट्रोडक्शन दे रहे हैं तो ऑफिसर और स्टूडेंट से आंखें मिलाइए। तो ये जो बॉडी लैंग्वेज है ना, ये ऑफिसर देखता है, बॉडी लैंग्वेज को ऑफिसर देखता है, ठीक है। इंग्लिश को ऑफिसर कभी नहीं देखता। मुझे खुद को इंग्लिश नहीं आती थी यार बोलनी, जिस टाइम मैं gd देता था। अब gd मैंने दिया, मुझे इंग्लिश बोलने, अटक अटक के मैं इंग्लिश बोल रहा था, है ना। अब कहोगे सर ऊपर वाले की दया से आप तीनों बार gd क्लियर कर ले। अरे नहीं, ऊपर वाले की दया नहीं था, बॉडी लैंग्वेज पढ़े, बॉडी लैंग्वेज को ज़्यादा से ज़्यादा सुनिए। रेगुलर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा कि अपनी बॉडी लैंग्वेज कैसे रखें। जब आप किसी दूसरे से बात कर रहे हो, अपने जो विचार हैं वो दूसरों के सामने डिस्कस कर रहे हो, तो अपनी बॉडी लैंग्वेज को आप कैसे रखें, ये सब बात मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट आपको वीडियोज में बताता रहूंगा। इसके लिए आप अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके पास वीडियोज पहुंचती रहें। अब तीसरे पॉइंट पर बात करते हैं अपन। तीसरा पॉइंट वही था कि बहुत से बच्चों का कमेंट आया या कॉल्स पर मुझे बताया गया कि सर हमारी इंग्लिश है वो बहुत ही कम है, वीक है, हमें इंग्लिश बिल्कुल नहीं बोलनी आती। तो आप अटक अटक कर बोल सकते हैं, आपको फराटेदार इंग्लिश नहीं बोलनी, बोलनी आती है तो बहुत अच्छा। आप अटक अटक कर बोलेंगे तो ऑफिसर को बिल्कुल नेगेटिव इफेक्ट नहीं जाएगा, ऑफिसर आपको कभी बाहर नहीं करेगा। मेन चीज़ होती है आपकी बॉडी लैंग्वेज, उस पर आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये कुछ डाउट्स थे बच्चों के जो मैंने सोल्व किए। जल्द ही नेक्स्ट वीडियो हम लेकर के आएंगे, जो कि आप जल्दी से जल्दी अपने डाउट बताइए, फिर नेक्स्ट वीडियो में अपन सारे बच्चों के point to point, comment to comment doubt अपन सोल्व करेंगे। समझ में आई बात? और बॉडी लैंग्वेज आपको कैसे सुधारना है इसकी भी वीडियोज आपको डेली टू डेली मिलती जाएंगी। मेरे एक दोस्त हैं जिन्होंने 2-3 बार NDA क्वालिफाई किया हुआ है, तो आई होप वो भी आपको मेरे चैनल पर आके अपनी हेल्प देंगे। तो thank you friend, have a nice day, love you all, जय हिंद, जय भारत।